हम सब को पता है कि बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे उची इमारत है जो कि दुबई में स्थित है, लेकिन इससे जुडी हुई और भी कई सारी रोचक जानकारियां है जो कि जादातर लोगों को पता नहीं है जैसे कि शुरुआत में इसका नाम बुर्ज खलीफा नहीं था तब इसके उठगाटन से पहले इसे बुर्ज दुबया खलीफा टावर के नाम से जाना जाता था जी हां। बुर्ज खलीफा के नाम पर एक नहीं बलकी साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स दर्ज हैं जिन में दुनिया की सबसे उची इमारत, सबसे उची लिफ्ट, सबसे ज्यादा मंजिल जैसे रिकॉर्ड शामिल जाहिर सी बात है बिल्डिंग उची हो तो वह दूर से देखी जा सकती है लेकिन इस बिल्डिंग की अगर हम बात करें तो इसकी उचाई इतनी है कि यह 95 किलोमीटर से भी देखी जा सकती है इसकी उचाई अधिक होने के कारण सूर्य कुछ ज़्यादा समय तक दिखाई देता है और सूर्यास्त बहुत देर से होता है इसकी वज़े से वहां मौझूद लोगों को रमजान के दिनों में अधिक समय तक भूखा रहना पड़ता है इसको बनाने में 100,000,000 हाथियों के बराबर कंक्रीट, 580 हवाई जहाज के बराबर इलुमिनियम का उप्योग किया गया और कुल मिलकर 1.5 बिलियन डॉलर का खर्च आया इस टावा को बनाने में 12,000 मजदूरों ने दिन रात काम किया है बुर्ज खलीफा में हर दिन 946,000,000,000 लीटर पानी की जरूरत पड़ती है और एक दिन में जितनी बिजली उप्योग की जाती है उससे 100 वाट के लगभग 360,000,000 बलबेक साथ जलाए जा सकते हैं इसके डिजाइन को बनाने के लिए हायमेनोकालिस नाम के फूल से प्रेरना ली गई है उसी फूल की तरह इसकी डिजाइन को बनाई गई है जिस जगह पर यह इमारत बनाई गई है वहाँ पहले military compound हुआ करता था जिसे central military compound कहा जाता था इस building पर जमीन से लगभग 210 मीटर की उचाई पर हेलिकॉप्टर के उतरने के लिए एक हेलिपेड भी बनाया गया है इस इमारत में एक आलिशान swimming pool और restaurant का भी निर्मान किया गया है ये swimming pool दुनिया का दूसरा सबसे उचा स्थान पे बना हुआ swimming pool है जो कि बुर्ज खलीफा के 76 मंजल पर स्थित है बुर्ज खलीफा के अंदर एक समय में लगभग 35,000 लोगों के रहने के लिए व्यवस्ता होती है बुर्ज खलीफा के सबसे उपरी मंजल का ताप मान ग्राउंड लेवल से 6 डिग्री कम होता है बुर्ज खलीफा को बनाने के लिए ज़्यादातर अल्यूमिनियम और कंक्रीट का उप्योग किया गया है इसके लिए 5-380 एरक्राफ्ट के वजन के बराबर अल्यूमिनियम और एक लाख हाथियों के वजन के बराबर कंक्रीट का उप्योग किया गया है बुर्ज खलीफा के बारे में जानकारी पढ़कर आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें